सच्चा प्रेम और भगवान एक जैसे ही होते हैं, जिसके बाड़े में बाते सब करते हैं, लेकिन महसूस बहुत कम ही लोग करते हैं ख्वाहिस चाहे कितनी भी बड़ी क्यों न हो, उसे पूरा करने के लिए दिल हमेशा जिद्दी होना चाहिए जीवन में समय चाहे जैसा भी हो, परिवार के साथ रहो, सुख हो तो बढ़ जाता है और दुख हो तो बढ़ जाता है पड़ी वर्तन का रहस्य यह है कि आप अपनी सारी उर्जा कुराने से लरने पर नहीं, बलकि नये के निर्मान पर किंद्रित करें जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, दिन प्रतिदीन इंसान रहीस बनता जाता है, चांदी बालों में, सोना दातों में, मोती आखों में, सक्कर खून में, और महंगे पत्थर किड़नी में पाये जाते हैं याद रखना, और सफलता का मौसम, सफलता के भीज बोने के लिए सबसे अच्छा मौसम होता है समय और इस्थिती कभी भी बदल सकती है, इसलिए कभी भी किसी का अपमान मत करो मुश्कान बनाए रखो, तो दुनिया साथ है, वरना आशों को तो आखों में भी जगर नहीं मिलती जीने की कुछ तो वज़ा होनी चाहिए, वादे ना सही, पर यादे तो होनी चाहिए स्नेह में ही ताकत है, समर्थ को जुकाने की, वरना सुदामा में कहा ताकत थी, स्री कृष्ण से पैर धुलवाने की हमेशा अकेले खड़ा होने का साहस रखो, दुनिया ज्यान तो देती है, पर साथ नहीं दुनिया के तो हजार मुँ है, सब की सुनते रहोगे, तो पीछे रह जाओगे, निर्नाई क्रोध में लिया गया हो, या फिर भावनाओं में बहकर, अंतताह दोनों ही पच्टावे का कारण बनते हैं दूसरों के जीवन में ज्ञाकने से बहतर है, कि आप खुद के जीवन में ज्ञाके, और पता लगाए, कि आपका जीवन और आसान कैसे बनेगा आपका डर ही आपकी कमजोडी है, जिस दिन डर खत्म हो जाएगा, उस दिन आप दुनिया का हर काम कर सकते हैं जीत तै हो, तो कायर भी लड़ जाते हैं, पर बहादूर तो हालात हार की हो, फिर भी मैदान नहीं छोड़ते आपको अपने गोल के लिए पागल बनना पड़ेगा, क्योंकि इतिहास स्कूल के टॉपर नहीं, सनकी रचते हैं हीरे को परखना है, तो अंधेरे का इंतजार करो, धूप में तो काच के टुकडे भी चमकने लगते हैं अगर आप लोगों की जरूरत नहीं है, तो फिर लोगों को भी आपकी जरूरत नहीं है जिंदगी में तीन फैक्टरीज जरूर लगायें, ब्रेन में आइस फैक्टरी, जुबान में सुगर फैक्टरी, फिर लाइफ अपने आप सैटिस फैक्टरी हो जाएगी इंतजार है मुझे जिंदगी के आंख्डी पंने का, सुना है अंध में सब ठीक हो जाता है तूट जाता है गरीबी में वो हर रिष्टा जो खास होता है और बन जाते हैं सब रिष्टेदार जब पैसा हमारे पास होता है जो हो ना सका जिंदगी में हासिल क्यों उसका मातम मनाया जाए जो दिया है जिंदगी ने हमें उसी को बहतर बनाया जाए सब कुछ मिल जाएगा तो तमन्ना किसकी कड़ोगे गालिब अधूरी ख्वाही से ही तो जीने का मजा देती है दूसरों के चरित्र पर सक करने से पहले एक बार इमानदारी से खुद के चरित्र में जरूर झाक लेना चाहिए जो आप सुनते हैं उस पर विश्वास करने में जल्दवाजी नो करें क्योंकि जूट सच से ज़्यादा तेजी से फैलता है सारी जिन्दगी अच्छा करके भी चंद पलो की गलती हमें बुड़ा बना देती है इंसान की सबसे बड़ी हाथ उस वक्त होती है जब खुद सही होकर भी गलत लोगों के आगे सिर जुका लेता है कौन कहता है कि मैं पसंद नहीं किसी को मुसीबतों से तो पूछो कितना चाहती है वो मुझे जब समय खराब होता है तब लोग हाथ नहीं गलतियां पकरते हैं जिन्दिगी में एक बात हमेशा याद रखना हर कोई आपको समझ नहीं सकता और आप हर किसी को समझा नहीं सकते गुशा और कानून दोनों समझदार हैं कमजोर को दबा लेते हैं और ताकतवर से दब जाते हैं निकलता है रोज सूरज या बताने के लिए कि उजाले बाट देने से उजाले कम नहीं होते किसी की आदत लगने में समय नहीं लगता परंतु आदत खत्म करने में परसो लग जाते हैं दुकाने तो उनकी भी लुट जाती है जो दिन भर में नजाने कितने ताले बेच देते हैं असल में समझदार व्यक्ति वही है जिसके आख कान खुले हो और मूह बंद हो ऐ मौसम तू चाहे कितना भी बदल ले पर इंसान से ज़्यादा बदलने का हुनर तेरे पास नहीं है जिन्दगी तो अपनी ही होती है पर जीना दूसरों के लिए पड़ता है वक्त भी सिखाता है और गुरू भी पर दोनों में फर्क सिर्फ इतना है कि गुरू शिखा कर इम्तिहान लेता है और वक्त इम्तिहान लेकर शिखाता है